Hello everyone, Hitesh here and today we're gonna talk about the movie called Harry Potter and the Goblet of Fire जो कि आई थी सन 2005 में। ये Harry Potter सीरीज की फोर्थ इंस्टॉलमेंट है एंड आई होप कि आपने इसका first second and third part देख लिया होगा। नहीं भी देखा होगा तो एज यूजुअल हमेशा की तरह ही उन सभी वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से जाकर आप उन बेहतरीन और एक्सट्रीमली लॉन्ग वीडियोस को देख सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली मैं एक्सप्लेनेशन देता हूँ ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स की and they are more than thirty thirty two minutes. लेकिन हाँ, दिल के करीब है, मूवीज बहुत ज़्यादा ही पसंद थी तो कुछ एक्स्ट्रा डिटेल्स ही दे दी। इस बार कोशिश करूंगा वीडियो को थोड़ा छोटा, क्रिस्प एंड क्लियर बनाने की with all the fun fact and details. So now without wasting any time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में कब्रिस्तान से एक बड़ा सा सांप जिसका नाम है नगीनी, वो निकल कर एक हवेली में जाने लगता है। उस हवेली की लाइट भी जल जाती है, जहां पर हम पीटर पेटिग्रू और जूनियर बार्टी क्राउच को एक किसी शख्स के साथ बात करता देख पाते हैं। उस हवेली की जलती लाइट को दूर खड़ा एक बूढ़ा व्यक्ति देख लेता है और उसे लगता है कि पास की हवेली में कुछ बच्चे शैतानी कर रहे होंगे, इसलिए वो उन्हें भगाने के लिए जब उस हवेली में जाता है तो इन लोगों की छिपकर बातें सुनने लगता है। तभी नगीनी वहां पहुंच जाता है और वोल्डेमॉर्ट से कहता है कि कोई बाहर खड़ा मगलू शख्स, मगलू यानी वही जो जादू न जाने, कोई तो है जो बाहर खड़ा होकर हमारी बातें सुन रहा है। जिस पर वोल्डेमॉर्ट को गुस्सा आता है और वो अपना मृत्युदाहिनी श्राप, जिसे कहते हैं तक्षण मरनासम, उसे देकर उसे वहीं मार देता है। इसी वक्त harry की आंख खुलती है और hermione उसे कहती है कि जितना जल्दी हो सके तैयार हो जाओ। लास्ट पार्ट्स के अकॉर्डिंग डर्सली family ने harry potter को अपने घर से बाहर निकाल दिया था, तो अब रॉन का घर ही उसके लिए अपना घर बन चुका था। जिसके बाद पूरी वीजली family तैयार होकर घर से बाहर निकल जाती है, जहां पर हम आर्थर वीजली के एक बेस्ट फ्रेंड एमोस डिगरी को देख पाते हैं। और इसी वक्त one of my favourite character of this movie Cedric Diggory की एंट्री होती है, यानी कि वही अपने रॉबर्ट पैटिंसन। ट्वाइलाइट की पूरी सीरीज ने रॉबर्ट के लिए तो गर्ल्स की फैन फॉलोइंग की बाढ़ ला दी थी और अभी जो द बैटमैन आई थी उसने बॉयज को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लिया। खैर ये दोनों ही मूवीज एंड सीरीज एक्सप्लेन कर चुका हूँ, नहीं देखा हो तो देख लीजिएगा। Now coming back to the main story, ये सभी पहुंचते हैं एक पोर्ट की की तरफ। पोर्ट की जिसे hindi में गुप्त मार्ग भी कहा जाता है, ये एक जूता होता है। सभी लोग इसे मिलकर छूते हैं और बोलते हैं three two one and then teleport. सीधा पहुंच जाते हैं क्विडिच वर्ल्ड कप मैच में, जो कि था चार सौ बाईसवां मैच होने वाला था आयरलैंड और बल्गेरिया के बीच। इन्हें रहने के लिए एक छोटा सा टेंट दिया जाता है, लेकिन जब अंदर जाते हैं तो वो बहुत बड़ा एक मतलब बंगलो जैसा होता है, जहां पर harry कहता है कि यार जादू भी क्या चीज है, काश मेरे पास भी ऐसा जादू होता जिससे मैं सारे के सारे वीडियोस का रेवेन्यू दो हजार डॉलर कर देता, क्योंकि आफ्टर ऑल उनमें मेहनत भी उतनी लगती है। खैर ये तो दिल की बात थी। Coming to the main story, अब होना ही चाहिए था कि क्विडिच वर्ल्ड कप मैच को थोड़ा एक्सटेंड करके दिखाना चाहिए था, बट मैंने जो एक्सटेंडेड वर्जन भी देखा उसी में भी बस यही एक दो क्लिप्स होती है कि विक्टर क्रम जो कि बल्गेरिया की टीम को लीड करता है, वो आता है जो कि वहाँ का सीकर यानी कि खोजी होता है। कॉर्नेलियस फज आकर इस चार सौ बाईसवें मैच को स्टार्ट करते हैं और एट द एंड आयरलैंड ये टीम जीत जाती है। हम Harry Potter फैंस हैं, जब हमने first second and third part में क्विडिच मैच को देखा था तो तब से ही दिल के अंदर इस मैच को देखने की तीव्र इच्छा प्रकट हो चुकी थी सभी के दिलों में। बट इस बार नहीं मिला, थोड़े एक दो क्लिप्स ही मिले, कोई बात नहीं, दिल को समझा लेते हैं। यहाँ रॉन जो कि विक्टर क्रम का डाई हार्ट फ़ैन होता है, वो उसके आने और जाने की स्टाइल पर एकदम मुरीद हो चुका था, जहाँ पर harry कहता है कि इस बार तो आयरिश टीम ने बाजी मार ली और देखो बाहर शोर भी कितना मच रहा है, लगता है जीत की खुशी में पगला गए हैं। लेकिन बाहर का शोर आयरिश टीम के जीतने पर नहीं, बल्कि प्राण भक्षियों यानी कि डेथ ईटर्स के आ जाने और पूरी जगह को तहस नहस कर देने की वजह से था। बेसिकली पूरे प्राण भक्षी इस बार Harry Potter को अपना निशाना बनाने के लिए यहाँ तक पहुँच चुके थे, मगर बहुत सारे टेंट्स, तंबू वगैरह को नेस्त नाबूद कर देने के बावजूद भी वो इन्हें नहीं मिला था। इनफैक्ट भागम भागी में harry पर किसी की लात लग जाती है, वो भी बेचारा बेहोश होकर वहीं गिर जाता है। और थोड़ी देर बाद में जब उसकी आँख खुलती है तो वहाँ पर वो एक शख्स को देख पाता है जो कि वोल्डेमॉर्ट के मौत के सिंबल को आसमान में उजागर कर देता है। डर के मारे harry वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन यहाँ पर जादू मंत्रालय की टीम पहुँच जाती है, जिसमें पार्टी क्राउच और भी कई सारे विजर्ड्स होते हैं। उन्हें लग रहा था कि ये सिंबल harry ने बनाया है, जबकि harry का यह कहना था कि ये सिंबल एक शख्स बनाकर जस्ट अभी भी दाईं ओर भागा है। तो ये सभी उसे पकड़ने के लिए भाग जाते हैं। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है hogwarts एक्सप्रेस में, जहाँ पर ये तीनों बच्चे हमेशा की ही तरह हर साल hogwarts पहुँचने की कोशिश करते हैं। ट्रॉली वाली आंटी आती है और पूछती है कि बच्चों को चाहिए, तो harry आकर कुछ टॉफीज लेने लगता है, तभी उसकी नजर उसकी क्रश चो पर जाती है। बड़ी क्यूट लग रही थी। वो आकर hermione को उसके बारे में पूछता, लेकिन hermione का यह कहना था कि करंट सिचुएशन बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल हो चुकी है। डेथ ईटर्स का आकर आम लोगों पर हमला करना कोई छोटी बात नहीं, तुम्हें इसके बारे में सीरियस ब्लैक को बताना होगा। जहां पर वो एक खत लिखता है और अपने उल्लू हेडविग की मदद से वो खत सीरियस ब्लैक को पहुंचा देता है। हेडमास्टर डम्बलडोर सभी बच्चों का स्वागत करते हैं और बताते हैं कि इस साल होने वाली है जादू की त्रिकोणीय परीक्षा, इंग्लिश में ट्राई विजर्ड टूर्नामेंट भी कहते हैं, जिसमें टोटल तीन स्कूल्स पार्टिसिपेट करने वाली थी। Number one as usual Hogwarts, number two पर थी बॉबेटन सिटी की बहुत ही खूबसूरत लड़कियां, इनकी हेडमास्टर का नाम था मैक्सिम। हाइट बहुत ही लंबी थी, हैग्रिड से भी ज्यादा लंबी थी। खैर hogwarts के लड़कों का तो उन लड़कियों पर दिल आ चुका था। इसके बाद थे डर्मस्ट्रैंग के होनहार छात्र, बल्गेरिया से थी ये स्कूल, ये भी मैजिक स्कूल के ही बच्चे होते हैं और इनके हेडमास्टर का नाम था हेडमास्टर इगोर कारक्रॉफ। बढ़िया मस्त ड्रैगन बॉल जी वाला इल्यूजन था। जिसके बाद हेडमास्टर बताते हैं कि इस टूर्नामेंट में जानलेवा टास्क होंगे और जीतने वाले को मिलेगा अनंत कीर्ति। तो जो भी बच्चे इस ट्राइविजर्ड टूर्नामेंट यानी कि जादू की त्रिकोणीय परीक्षा में इंटरेस्टेड हैं, अपने नाम इस आग के प्याले यानी कि गॉबलेट ऑफ फायर में डाल दें, फिर ये प्याला खुद से उनके नाम चुनेगा। इसी के साथ हम इस साल के गुप्त कलाओं से रक्षा के नए टीचर एलिस्टर मोडी को भी देख पाते हैं, जो कि सभी बच्चों से नजरें छिपाकर कुछ गटक रहे थे, जिस पर रॉन का कहना था कि शायद ये करेले का जूस तो नहीं होगा। वेल सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट डे और आज बच्चों की गुप्त कलाओं से रक्षा की पहली क्लास थी, जहाँ पर एलेस्टर मूडी आकर इन्हें अनफॉरगिवेबल स्पेल्स यानी कि अक्षम्य श्रापों के बारे में पूछते हैं, जहाँ पर hermione हाथ खड़ा करके तीन श्रापों के बारे में बताती है। एक होता है सम्मोहन श्राप, दूसरा होता है पीड़ीकृत श्राप और तीसरा होता है मृत्युदाहिनी श्राप, जिसको एलेबरेट करते हैं एलेस्टर मूडी और बताते हैं कि सम्मोहन की मदद से किसी भी इंसान को मनचाहा काम करवाया जा सकता है। इसका उपयोग काफी सारे बुरे जादूगरों ने अपना काम निकलवाने के लिए अच्छे जादूगरों पर किया था। दूसरा था पीड़ीकृत श्राप, इसकी मदद से किसी को भी बेइंतहा पीड़ा दी जा सकती है और सेम ही चीज वो एक मकड़ी पर करके सभी बच्चों को दिखा रहा था। इससे सभी बच्चे काफी ज्यादा डिस्टर्ब भी हो रहे थे, इनफैक्ट लॉन्ग बॉटम तो कुछ ज्यादा ही। और तीसरी बारी आती है मृत्युदाहिनी श्राप यानी कि तक्षण मरनासम, जहां पर वो बेचारी मकड़ी मारी जाती है। hermione का कहना था कि इन सारे श्रापों को आप क्लासरूम में नहीं सिखा सकते, मगर एलेस्टर मूडी का harry की तरफ देखते हुए ये बताना जरूरी था कि मुसीबत कहीं से भी किसी भी वक्त आ सकती है, उसके लिए तैयार रहना जरूरी है। खैर, क्लासरूम में हुए इस अनवांटेड एक्सपेरिमेंट को देखते हुए सभी का ध्यान थोड़ा विचलित हो चुका था, लॉन्ग बॉटम भी डिस्टर्ब हो चुका था। तो एलेस्टर मूडी आकर उसे कहते हैं कि चलो आओ लॉन्ग बॉटम, साथ में चाय पीते हैं। वहीं ग्रेट हॉल में जो भी बच्चे अपना नाम ट्राई विजर्ड टूर्नामेंट में डालना चाहते थे तो खुद के नाम की एक चिट बनाकर गॉबलेट ऑफ फायर में डालने लगते हैं, जिसमें hogwarts से सेडरिक डिग्री भी था, बल्गेरिया वाली स्कूल यानी कि डर्मस्ट्रैंग से था विक्टर क्रम और बॉबेटन सिटी से थी फ्लर डेलाकॉर। हालांकि इसमें फ्रेड और जॉर्ज जो कि 17 साल से कम उम्र के थे वो भी पार्टिसिपेट करना चाहते थे और उम्र बढ़ाने वाले काढ़े को ट्राई करके वो अपना नाम उसमें डालते हैं, लेकिन आग का प्याला बहुत ज्यादा होशियार और ताकतवर था जो कि बचकानी हरकतों को बाहर उठाकर फेंक देता है और फ्रेड और जॉर्ज के बहुत बड़ी बड़ी दाढ़ी मूछ आ जाती है। नेक्स्ट डे था रिजल्ट्स का डे, जहां पर हर स्कूल के एक बच्चे का चुनाव होना था। तो जैसे तीन बच्चों का नाम बताया यानी कि hogwarts से अपने सेडरिक डिग्री, बॉबेटन सिटी से डेलाकॉर और डर्मस्ट्रैंग से विक्टर क्रम। मगर इस बार ट्राईविजर्ड टूर्नामेंट की हिस्ट्री में चौथा अलग से नाम आया था जो कि था harry potter. सभी टीचर्स ये देखकर परेशान थे कि आखिर तीन की जगह चार नाम कैसे आ गए। क्या harry ने किसी मंत्र या छलावे से इस आंख के प्याले में अपना नाम डाला या फिर किसी बड़े टीचर से अपना नाम इसमें डलवाया? लेकिन harry का इस पर कोई भी आंसर नहीं था। जहां पर बार्टी क्राउच का कहना था कि आंख के प्याले का आदेश हमें मानना ही होगा। अब अगर उसने ये नाम दिया है तो अब harry भी इस टूर्नामेंट का ही एक हिस्सा है। इसी के साथ हम डम्बलडोर को इस याद को अपने स्मृति पात्र में डालते हुए देख पाते हैं, क्योंकि यार अब वो बहुत बूढ़े हो चुके हैं, इतने सारे इंसिडेंट्स रोज संभालना झेलना भारी पड़ जाता है, तो फालतू की यादों को वो इस स्मृति पात्र में डाल देते हैं ताकि दिमाग थोड़ा खाली हो सके। काश मेरे पास भी एक छोटा सा स्मृति पात्र होता जिसमें बेकार के आए हुए कमेंट्स जो कि नेगेटिविटी फैलाते हैं मैं उसे उस स्मृति पात्र में डाल के हमेशा के लिए फेंक देता। Okay, so coming back to the main story, Rita Skeeter जो कि यहाँ की रिपोर्टर होती है, इन चारों का ही एक इंटरव्यू कंडक्ट करती है और सबसे पहले शुरुआत करती है harry के साथ में, जहां पर वो बताती है कि harry जो कि 12 साल का लड़का है जिस पर harry बताता है कि मैं चौदह का हूँ यार, और वो उल्टे सीधे सवाल उससे पूछने लगती है कि तुम्हारी family के साथ में क्या हुआ, कहीं तुम निराश या परेशान तो नहीं हो, तुम्हारी आंखों में अतीत के आंसू नजर आते हैं। जबकि harry का कहना था अरे रुक जाओ, इतना के उलूल जलूल लिखते ही जा रहे हो। खैर उसे जो लिखना था वो तो वहां से लिखकर निकल जाती है। जिसके बाद harry पहुंचता है किले की सबसे ऊपरी मीनार पर, जहां पर सभी उल्लू अपने मालिक के लिए खत लाया करते थे। तो इस बार सीरियस ब्लैक का उल्लू harry potter के लिए खत लेकर आया था, जिसमें लिखा था harry तुमने जिस मौत के निशान को देखा वो कोई आम बात नहीं थी, इस बारे में हमें बातचीत करनी होगी। मैं तुम्हें सैटरडे को रात को एक बजे ग्रिफिंडोर यानी कि गरुड़ द्वार के मेन हॉल में मिलूंगा, मेरा इंतजार करना। और ये उल्लू काटता भी है, लेकिन तब तक ऑलरेडी उसका उल्लू harry के हाथ पर काट चुका था। As per Sirius Black instruction वो पहुंच जाता है ग्रिफिंडोर मेन हॉल में, जहां पर अखबार में एक फालतू की खबर छपी थी जो कि रीटा स्कीटर ने ही छापी थी, जिसे harry पढ़कर थोड़ा सा परेशान हो जाता है और वो उसे अंगीठी में फेंक देता है। तभी अंगीठी से करके आवाज आती है। वो होता है सीरियस ब्लैक, जो कि एक तरीके से टेलीपैथी की मदद से harry से बातचीत कर रहा था और बताता है कि इस साल कोई ना कोई बड़ा प्लान वोल्डेमॉर्ट द्वारा बनाया जा रहा है, इसलिए तुम्हें सतर्क रहना होगा। खैर harry उससे और ज्यादा बातचीत कर पाता, लेकिन यहाँ पर रॉन पहुंच जाता है और अभी रॉन और harry के बीच में थोड़ी सी अनबन हो जाती है, क्योंकि ये दोनों हमेशा से ही एक दूसरे से हर बात शेयर किया करते थे। लेकिन इस बार ट्राईविजर्ड टूर्नामेंट में अपना नाम डाल देने वाली बात harry ने रॉन को नहीं बताई थी और इसी वजह से इन दोनों के बीच में डिस्प्यूट्स हो जाते हैं। खैर अब मेन दोस्त तो रहा नहीं, तो अब वो लॉन्ग बॉटम के साथ ही टाइम स्पेंड करने लगता है, जहां पर लॉन्ग बॉटम harry को बताता है कि थोड़े दिन पहले मुझे एलिस्टर मूडी ने जड़ी बूटी विज्ञान से रिलेटेड एक किताब दी थी, काफी इंटरेस्टिंग किताब है, बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती है। तभी वहां पर hermione आती है और कहती है कि रॉन ने कुछ ऐसा देखा जिसने आकर पार्वती को बताया, पार्वती ने डीन को बताया और डीन ने आकर मुझे कहा कि मैं तुम्हें बता दूं तो मैं तुम्हें बताने के लिए आई हूं। लेकिन इस गुत्थम गुत्थी में वो बेचारा कुछ समझ ही नहीं पाता कि आखिर क्या देखा और क्या हुआ। तो वो hermione से कहता है कि अगर रॉन ने देखा है तो सीधा उसे बोल दो मुझे आकर बताए, जिस पर hermione भी गुस्सा हो जाती है और कहती है कि मैं तुम्हारी नौकर नहीं हूँ, डायरेक्ट चाहो तो बात कर लो। इनफैक्ट मुद्दा ये हुआ था कि इस ट्राईविजर्ड टूर्नामेंट का फर्स्ट टास्क इन सभी के सामने आने वाला था और इस फर्स्ट टास्क में इनका सामना होने वाला था बड़े बड़े ड्रैगन्स के साथ में। और वही दिखाने के लिए आज हैग्रिड harry को उसका दृश्य चोगा पहनकर जंगल में लेकर आता है। यहाँ पर हैग्रिड की मुलाकात हेडमास्टर मैक्सिम से भी होती है। इन दोनों की कहीं ना कहीं फ्लर्टिंग वगैरह भी चल रही होती है, जहां पर harry अपने अगले दिन के मुकाबले जिनसे होने वाले हैं, यानी कि बड़े बड़े चार ड्रैगन्स, जिसमें से एक था सबसे भयंकर नागेरियन वॉन्गटेल, इन सभी को यहाँ पर लाने में रॉन के भाई ने रोमानिया से हेल्प करी थी। और यही बात वो सुबह harry को बताना चाहता था, लेकिन इंटरनल डिस्प्यूट्स के चलते ये बात harry तक उस वक्त नहीं पहुंची। नेक्स्ट डे स्कूल के सभी बच्चे अपने शर्ट या फिर अपने स्वेटर पर harry के लूजर होने का बैज लगाकर घूम रहे थे। उसमें से सेड्रिक डिग्री भी एक था, मगर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये थी कि सेड्रिक हमारा सामना अगले दिन चार बड़े बड़े ड्रैगन से होने वाला है। अब ये बात पहले सेड्रिक को नहीं पता थी, इस वजह से वो harry को thanks कहता है, लेकिन पीछे खड़ा ड्रेको उस पर हंसने लगता है और कहता है कि मेरी और मेरे पिताजी की शर्त लगी है, मैंने तो तुम्हारे ऊपर सौ डॉलर लगाए हैं और कहा है कि दस मिनट तुम टिक जाओगे, पर मेरे पिता ऐसा नहीं मानते, उनका कहना है कि दस मिनट भी ज्यादा है। जिस पर harry का कहना था कि तुम भी तुम्हारे पिता की तरह बकवास हो, और ये कहकर वो जाने लगता है, लेकिन पीछे से ड्रेको उस पर कोई मंत्र करता उससे पहले ही एलिस्टर मोडी उसे अपने मंत्र से एक नेवला बना देते हैं और कहते हैं कि पीठ पीछे किसी के मैजिक करोगे, मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैजिक करना किसे कहते हैं। और वो उसे उछाल उछाल कर क्रैब की चड्डी में डाल देते हैं। जितने में ही वहां पर प्रोफेसर मैकगोनिकल पहुंच जाती है और कहती है कि क्या ये कोई छात्र है, एलिस्टर आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। मगर सिचुएशन को संभालते हुए एलिस्टर harry को वहां से लेकर अपने रूम में पहुंच जाते हैं। अब ये वही वाला रूम होता है जिसे फर्स्ट में प्रोफेसर क्विरल ने यूज किया था, सेकंड में लॉकहार्ट ने यूज किया था और थर्ड में रीमस ने यूज किया था। अब फोर्थ में इन्हें मिल चुका था, जहां पर वो harry को पीछे से किसी का वार होता है तो उससे बचने का तरीका भी समझाते हैं। वहां पर एक बड़ा सा बॉक्स भी था जो कि हिल रहा था। harry के पूछे जाने पर एलिस्टर बताते हैं कि अगर मैं तुम्हें बता दूं कि उसमें क्या है तो तुम विश्वास ही नहीं करोगे। मगर मुद्दा ये नहीं था। harry का एलिस्टर से कहना था कि अगले दिन जो प्रॉब्लम यानी कि जो टास्क स्टार्ट होने वाला है वहां बड़े बड़े ड्रैगन्स हैं, मैं उनका सामना कैसे करूंगा, और झाड़ू पर उड़ना तो मना है ना। जिस पर एलिस्टर का कहना था कि फिर अपनी छड़ी का जादू दिखाओ। अगले दिन सारे के सारे कंपेटिटर्स बहुत ही ज्यादा प्रेशर में थे। वहां पर hermione harry को गुड लक विश करने के लिए आई थी, मगर रीटा स्कीटर उसकी फोटो क्लिक कर लेती है, जिसके बाद में यहाँ पर हेडमास्टर डम्बलडोर भी आ जाते हैं, पार्टी क्रॉच भी पहुंच जाते हैं और एक छोटे से पोटले में से अपने हाथ से एक ड्रैगन का छोटा प्रोटोटाइप निकालने के बारे में कहते हैं। बाकी तीनों के पास में नॉर्मल नॉर्मल वाले ड्रैगन्स आ जाते हैं और किस्मत खराब harry potter के पास आता है नागेरियन वॉन्गटेल। अब यहाँ पर अगेन मैं डिसअपॉइंटेड हूं इस मूवी से, क्योंकि जो क्विडिच मैच दिखाना चाहिए था शुरू में वो भी नहीं दिखाया। इन तीनों ने ड्रैगन्स के साथ में कैसे फाइट करी, कैसे बच करके निकले वो भी नहीं दिखाया और सीधा दिखा दिया जाता है harry का टर्न, जहां पर इसका टास्क था बड़े से ड्रैगन से बचकर उस गोल्डन एग को पास में ले लेना। लेकिन रखवाली करने वाला ये नागेरियन वॉन्गटेल बहुत ही ज्यादा खतरनाक था। harry उससे बचने की काफी कोशिश करता है, मगर सारी कोशिशें नाकामयाब होते नजर आ रही थी। सभी बच्चे दूर खड़े होकर हूटिंग कर रहे थे। एट द एंड harry को अपनी मदद के लिए अपनी वर्ल्ड की फास्टेस्ट झाड़ू फायरबोल्ट को बुलाना ही पड़ता है और फिर वो उस पर बैठकर वॉन्गटेल से बचने की कोशिश करता है, मगर वॉन्गटेल जो कि बहुत ही ज्यादा ताकतवर था वो अपनी जंजीरों को तोड़कर उसके पीछे ही लग जाता है, जिसके बाद में इन दोनों के बीच में अच्छा खासा चेज होता है। ये उड़ते उड़ते hogwarts की मीनारों से गुजरने लगते हैं। एक मोमेंट ऐसा आता है जहां पर harry का बैलेंस बिगड़ जाता है, वो गिरने वाला होता है, बट यार कहानी का हीरो है तो उसके हाथ लग जाती है फायरबोल्ट और वो बचकर वहां से निकल जाता है। मगर पीछे जो वॉन्गटेल उसके पड़ा था वो हार मानने वाला कहाँ था, जिसे पटकन दिलाने के लिए harry घुस जाता है एक पुल के बीचों बीच और अपने बड़े पंखों की वजह से वो बेचारा निकल नहीं पाता और टकराकर वहीं गिर जाता है। And at the end winning prize मिल जाता है harry potter को, जो कि था एक गोल्डन एग। इसके अंदर छिपा था नेक्स्ट टास्क का एक क्लू। हर कोई वहां पर harry को चेयर अप कर रहा था और जैसे ही harry उस गोल्डन एग को खोलता है तो उसमें बहुत ही चिल्लाने जैसी चें चें करके आवाज आती है। हर कोई इरिटेट होकर वहां से निकल जाता है। अगले दिन लंच टाइम पे harry सिर्फ चो को ही देख रहा था क्योंकि यार वो उसकी कह सकते हैं क्रश बन चुकी थी। तभी hermione न्यूज़पेपर पढ़कर ये कहती है कि रीटा स्कीटर को ऐसा छापना नहीं चाहिए था, उसने तो एक तरीके से हम दोनों का रिलेशनशिप ही एक कर दिया। खैर ये तो सारी थी फालतू की बातें। आज था इनके लिए एक बहुत ही खास दिन क्योंकि सबसे यूनिक क्लास होने वाली थी आज, जिनको टीच करती हैं प्रोफेसर मैकगोनिकल। यहाँ पर एक पुराना बाजा भी पड़ा था जिसमें वो लंबी वाली काली कैसेट या सीडी लगती थी और आज का लेसन था डांस करना। लड़के लड़कियों के साथ और लड़कियां लड़कों के साथ डांस करेंगी। काश हमारे भी टाइम पर ऐसी वाली क्लासेस होती। खैर आपका इस पर क्या कहना है, please comment section is open, दिल की बात बताना मत भूलिएगा। रॉन वहां पर एक मोटी लड़की को देखकर उसका मजाक उड़ाने लगता है। तभी ये बातें मैकगोनिकल सुन लेती है और उससे कहती है कि आजा बेटा अपन दोनों ही डांस करते हैं, जिसे जाता देखकर harry फिर हंसने लगता है। तो खैर मुद्दा ये था कि थोड़े दिनों बाद में एक बॉल रूम डांसिंग वाला सेलिब्रेशन होने वाला है, तो सभी लड़के अपनी अपनी लड़कियों को फाइंड आउट करके, मतलब जिसे भी चाहते हैं उसे डांस के लिए तैयार कर लें और उस बॉल रूम में पहुंचे। अब बाकी सभी लड़कों ने तो अपनी बंदियां ढूंढ ली थी, बट बच जाते हैं एट द एंड harry और रॉन। उन्हें कोई भी नहीं मिलता। वो पहले तो अपनी स्कूल की लड़कियों पर लाइन मारते हैं, फिर बॉबेटन सिटी वाली लड़कियों पर लाइन मारते हैं, लेकिन कोई भी हाथ नहीं आती। इसी बीच हम हैग्रिड और मैगजीम वाली एक छोटी सी लव स्टोरी या फिर कहें कि कॉन्वर्सेशन को देख पाते हैं, जहां पर हैग्रिड बताता है कि जब हम छोटे थे तो हमारे पिताजी तो हमसे और भी छोटे थे, हम एक हाथ से उन्हें उठाकर कुर्सी पर रख दिया करते थे। इन दोनों की दोस्ती भी पुरानी थी और अब ये काफी टाइम के बाद मिले थे, तो अच्छा खासा टाइम स्पेंड होता है इनके बीच। वहीं नेक्स्ट डे जब ये अपनी पढ़ाई कर रहे थे ओपन एरिया में, वहां पर विक्टर क्रम अपनी एक्सरसाइज करते हुए आगे बढ़ रहा था और बाकी सभी लड़कियां उसे अपना हीरो समझते हुए पीछे भाग रही थी। क्या आप में से भी ऐसा कोई है जिसके पीछे इतनी सारी लड़कियां भागती हों? अगर हो तो बताना। वेल, पढ़ाई करते करते ये आ चुके होते हैं लाइब्रेरी में और अगेन एक दूसरे से बातें कर रहे होते हैं। स्नेप को गुस्सा आ जाता है और वो अपने हाथों से इन दोनों को टपली भी मारता है, लेकिन लड़कियों को फाइंड आउट करने वाली खुजली इनकी गई नहीं थी। तो रॉन अपने बड़े भाइयों से पूछता है, जहां पर फ्रेड एंजेलिना को पूछ लेता है और वो बॉल रूम के लिए हाँ भी बोल देती है। इनफैक्ट वो रॉन को ये भी कहता है कि जल्दी लड़कियां ढूंढ लो वरना खाली हाथ ही जाना पड़ेगा। तो रॉन यहाँ पर hermione को बोलता है कि तुम भी तो एक लड़की हो, क्या तुम चलोगी? जिस पर hermione गुस्सा हो जाती है और कहती है कि तुम्हें मुझसे पहले पूछना चाहिए था, मुझसे किसी और ने पूछ लिया है और मैंने हाँ भी बोल दिया है। बेचारों का तो दिल ही टूट जाता है। वो आपस में बातचीत करने लगते हैं कि फिर से स्नेप पहुंचकर एक और टपली, मतलब उनका हेड नीचे झुका देता है। नेक्स्ट सीन में हम harry को देख पाते हैं जो कि ऊपरी मीनार पर जाकर एक और खत को सीरियस तक पहुंचाना चाहता था, लेकिन तभी उसकी मुलाकात चो से भी होती है। तो harry अपनी क्रश चो से पूछता है कि क्या तुम मेरे साथ बॉलरूम में चलोगी? बेचारा काफी डर रहा था, लेकिन वहां भी उसे नाकामी ही मिलती है क्योंकि चो से किसी और ने पूछ लिया था। In fact she also said yes. खैर अपने harry भैया की वहां पर भी दाल नहीं गली। और अब दिन निकलते जाते हैं, तभी कहानी में दो इंडियन कैरेक्टर्स भी दिखाई जाती है, पार्वती पाटिल और पद्मा पाटिल, जो कि harry को हाई बोल कर जाती है। तो harry को लगता है यार चलो ये दोनों लड़कियां हैं, इनसे अभी तक किसी ने पूछा नहीं है तो इनको ही अपन डेट वगैरह कर लेंगे। और अब दिन आ चुका था बॉलरूम डांसिंग वाला, जहां पर रॉन की family ने रॉन के लिए एक रॉब भेजा था बहुत ही पुराने टाइम का था, जिसमें से कुछ बूढ़ी आंटियों वाली बदबू आ रही थी। लेकिन अपने harry भैया, जिसके माता पिता बहुत सारे सोने की अशर्फियां छोड़कर गए थे, तो he is in black tuxedo suit वगैरह कुछ तो था, जहां पर मैडम मैकगोनिकल आती है और बताती है कि हमारे जो त्रिकोणीय परीक्षा वाले कंपेटिटर्स हैं वो सबसे पहले जाएंगे। अब harry को ये बात पता नहीं थी, इनफैक्ट उसने डांस भी इतना अच्छा प्रिपेयर नहीं किया था, लेकिन उसे जाना पड़ता है। और तभी एंट्री होती है one of the beautiful girl on that night, Hermione Granger, जो कि सचमुच बहुत अच्छी लग रही थी। जब मैं छोटा था तब मेरा तो दिल आ चुका था, खैर दिल तो अभी भी आया हुआ है। सो इस बार वो आई थी विक्टर क्रम के साथ में। इन चारों की एंट्री होती है और फिर गजब वाला बॉलरूम डांस स्टार्ट होता है। धीरे धीरे करके नाइट रंगीन होती जाती है, गानों का टेम्पो बढ़ता जाता है और एक लो म्यूजिक से डेथ मेटल और थोड़ा सा हैवी रॉक स्टार्ट हो जाता है। जहां एक तरफ hermione विक्टर के साथ कदम से कदम थिरका रही थी, वहीं दूसरी ओर harry और रॉन बैठे हुए थे। इनकी दोनों पार्टनर्स यानी कि पार्वती और पद्मा भी बैठी हुई थी। वेल, लड़कियों को तो डांस करने जाना था, लेकिन इन दोनों की ही थकेलापंती देखकर वो बेचारी यूं ही बैठी हुई थी। तभी कोई आकर इन दोनों को पूछ लेता है कि यार चले डांस करने के लिए, ये दोनों हाँ भी बोल देती है। उसी वक्त hermione आती है और कहती है कि आज तो मजा ही आ गया, जिस पर रॉन कहता है कि हमें दुश्मन के साथ डांस नहीं करना चाहिए, जिस पर hermione कहती है कि शायद तुम ही वो शख्स हो जो कि विक्टर क्रम के डाई हार्ट फैन हुआ करते थे और आज मुझे ही कह रहे हो कि हमें दुश्मनों के साथ नहीं करना चाहिए डांस वगैरह, तुम दोनों हो ही ऐसे। और वो गर्म हो जाती है। बेचारे दोनों कैसे तैसे करके अपनी जान बचाकर वहां से भागते हैं, नहीं तो जूते वूते पड़ जाते हैं इनके। और hermione वहीं स्टेयर्स पर बैठकर रोने लगती है। ये सचमुच थोड़ा इमोशनल सीन था। सीन शिफ्ट होता है रात में, जहां पर अगेन वही कब्रिस्तान वाले सपने harry को आने लगते हैं, लेकिन तभी वहां पर लॉन्ग बॉटम पहुंच जाता है, जिसकी वजह से harry का वो बुरा सपना टूट जाता है। काफी दिन बीत चुके होते हैं, बट अभी तक harry को उस गोल्डन एग का राज नहीं मिला होता है कि तभी वहां पर सेड्रिक पहुंच जाता है और कहता है कि मॉनिटर्स के ऊपर वाले बाथरूम में गर्म पानी काफी अच्छा है, सोचने के लिए वो एक बेहतरीन जगह हो सकती है, तो अंडा लेकर जाओ और सोचते रहो गर्म पानी में। अब इस बात को सुनकर harry भी अपने अंडे को लेकर पहुंच जाता है सीधा मॉनिटर्स बाथरूम में। वहां पर उसकी मुलाकात मायूस मीना से भी होती है। अभी सीन बहुत ही ज्यादा फनी था, जहां पर मायूस मीना कहती है कि सेड्रिक डिग्री जो कि तुमसे पहले यहाँ पर पहुंचा था, उसे सोचते सोचते बहुत टाइम लग गया कि इसका राज कैसे निकाला जाए, उसके तो बुलबुले भी खत्म हो चुके थे। वेल, उसने इस अंडे को पानी के अंदर खोला था। इस बात को सुनकर harry भी उस अंडे को पानी के अंदर खोलता है, जहां पर उसमें से ये राज निकलता है कि हमारी आवाज सुरीली लगे यहाँ, आकर एक घंटे में ढूंढो जो प्यारा है तुम्हें सबसे उसको। जिसके बाद harry लाइब्रेरी में आ जाता है और ये सोचने लगता है कि काली झील में क्या अभी भी दैत्य या फिर खूंखार मरमेड्स होंगी, लेकिन hermione का कहना था कि एक घंटे तक तुम पानी में सांस रोकोगे कैसे, नेक्स्ट मॉर्निंग तुम्हारा कंपटीशन है और तुम्हें यही नहीं पता कि पानी में सांस रोकनी कैसी है। तभी वहां पर एलिस्टर मूडी आ जाते हैं और hermione को कहते हैं कि harry पर वैसे ही बहुत ज्यादा प्रेशर है, उसे खुद सोचने दो, लॉन्ग बॉटम यहाँ पर आकर तुम harry की मदद करो। जहां पर harry उसे अपनी तकलीफ बताता है कि यार नेक्स्ट डे मॉर्निंग में कंपटीशन है, मुझे एक घंटा पानी में सांस रोकनी है, लेकिन ये नहीं पता कि आखिर कैसे। जिसमें लॉन्ग बॉटम बताता है कि इसमें शायद तुम्हारी मदद गिलफट बूटी कर सके। फिर सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट मॉर्निंग, जहाँ पर सभी बच्चे इस शानदार कंपटीशन को देखने के लिए आ चुके थे काली झील के किनारे तक। तभी लॉन्ग बॉटम अपनी जेब से harry को गिलफट बूटी देता है और ये बताता है कि ये एक घंटे तक तुम्हारी मदद कर सकती है। मगर वैज्ञानिकों को मानना है कि यार ये ठंडे पानी और गर्म पानी में किस तरीके से काम करती है। harry सोचता है कि ये बात तो मुझे अब बता रहे हो, जिसके बाद तीन बड़े बड़े टावर्स होते हैं, काफी सारे बच्चे भी यहाँ पर पहुंचे होते हैं। डम्बलडोर आकर स्पीच देते हैं, मगर इतने में ही फिल्च तोप छोड़ देता है और प्रोग्राम स्टार्ट हो जाता है, जहां पर एलेस्टर मोडी harry को वो बूटी खाने के लिए कहते हैं और फिर उसे पानी में धक्का दे देते हैं। लॉन्ग बॉटम को तो लगता है harry गया, उसने गलती से उसकी जान ले ली, मगर थोड़ी देर बाद पानी में जब harry पर सीन शिफ्ट होता है तो उसकी हाथों में जालियां बनने लग जाती है, गले के नीचे गलफड़े भी आ जाते हैं। बेसिकली एक काइंड ऑफ फिश वो बन चुका होता है, यानी कि पानी में सांस लेने की कैपेबिलिटी उसमें आ चुकी होती है। यहाँ पर उसका मुकाबला पानी के दैत्य यानी कि वाइल्ड मर्बिट से भी होता है, जो कि उसे यहाँ से जाने के लिए कहते हैं, लेकिन उसे ये टास्क पूरा करना ही था। और आगे चलकर उसे चार लाशें या फिर चार मूर्छित बॉडीज दिखती है, जिनमें एक होती है hermione, एक होता है रॉन, एक होती है डेलाकॉर की सिस्टर और एक होती है उसकी क्रश चो। तो सबसे पहले वहां पर सेड्रिक आता है जो कि चो को अपने साथ ले जाता है। उसके बाद में वहां विक्टर पहुंचता है जो कि एक शार्क वाले शेप में आया था, वो आकर hermione को ले जाता है। और जैसे कि कुछ देर पहले उन वाइल्ड मर्बिट्स ने harry पर हमला किया था, तो वैसे ही हमला डेलाकॉर पर भी किया था, इस वजह से उसे बाहर आ जाना पड़ा था। अब नॉर्मली harry को बचाना चाहिए रॉन को, लेकिन उसे याद आता है कि डेलाकॉर इस कंपटीशन से बाहर हो चुकी है तो उसकी सिस्टर यहीं पर ही रह जाएगी, उसे उसे भी बचाकर लेकर जाना होगा। तो वो अपनी पावर से उन दोनों को ही बचाने की कोशिश करता है। हालांकि उसके गलफड़े वगैरह सब कुछ वापस से नॉर्मलाइज हो चुके थे, वो ह्यूमन फॉर्म में आ चुका था, लेकिन अपने छड़ी की जादू की मदद से वो आकर वापस से सतह पर गिरता है। इस पर डम्बलडोर वगैरह और जो बाकी के दोस्त होते हैं वो बहुत खुश होते हैं कि harry ने एक की जगह दो की जान बचाई। डेलाकॉर तो आकर रॉन को किस भी कर देती है। खैर काफी खुशी का माहौल था। ड्रेको का चेहरा उतर चुका था क्योंकि वो नहीं चाहता था कि harry जीते। इसी वक्त बार्टी क्राउच वहां पर पहुंच जाते हैं और harry को शाबाशी देते हैं कि तुमने बहुत अच्छा काम किया कि एक की जगह दो को बचाया। इसी वक्त एलिस्टर मोडी वहां पर पहुंच जाता है और बार्टी क्राउच से कहता है कि मेरे शिष्य के बीच में टांग मत अड़ाओ, अपने काम से काम रखो। मगर उसके फेस एक्सप्रेशंस देखकर बार्टी क्राउच को लगता है कि कुछ तो गड़बड़ है और वो मोडी का पीछा करने के लिए निकल जाते हैं। वहीं शाम को ये सारी बातें harry हैग्रिड से बता रहा था कि कैसे मैंने उस गिलफट बूटी की हेल्प ली और उस झाड़ू ने भी मेरी हेल्प करी ताकि मैं गोल्डन एग को लेकर आ पाया। तो कहीं ना कहीं ये ट्राईविजर्ड टूर्नामेंट है, इसमें मेरी किस्मत ताकतवर रही जिससे कि मेरी हेल्प होती रही। लेकिन तभी इन्हें एक डेड बॉडी मिलती है जो कि होती है बार्टी क्राउच की। ये बात अब तो डम्बलडोर तक भी पहुंच चुकी थी कि बार्टी क्राउच अब नहीं रहे। तभी उन्हें कुछ इंपॉर्टेंट काम याद आ जाता है और वो harry से कहते हैं कि इन कटखरी कैंडीज से दूर रहना क्योंकि ये काटती भी है, मैं जरा अपना एक इंपॉर्टेंट काम खत्म करके आता हूँ। और जैसा उन्होंने बताया था वैसा हो भी जाता है, वो कैंडीज उसे काट खा जाती है। तभी उससे बचने के लिए वो स्मृति पात्र तक पहुंच जाता है और गलती से तेरह साल पुरानी वाली याद में पहुंच जाता है। यहाँ पर इगोर कारक्रॉफ, जिसके ऊपर जादू मंत्रालय ने मुकदमा ठोक रखा था कि वो वोल्डेमॉर्ट के साथ मिला हुआ है, वोल्डेमॉर्ट ने कई सारे मासूम जादूगरों की जानें ली है, तो उसकी टीम में कौन कौन था उसके नाम बताओ, अगर बताओगे तो छोड़ देंगे। जहां पर वो एक इवान नाम के शख्स का नाम लेता है, इनफैक्ट जेवरस स्नेप का भी नाम लेता है, लेकिन मंत्रालय कहता है कि स्नेप अब डम्बलडोर के साथ मिल चुके हैं, अगर तुम्हारे पास कोई और नाम नहीं है तो तुम्हें अज़्काबान भेज दिया जाएगा। जहां पर एक और कहता है कि मेरे पास एक नाम और है, जो कि था बार्टी क्राउच जूनियर, यानी कि बार्टी क्राउच का बेटा। अब उसे पकड़ लिया जाता है और अज़्काबान डाल दिया जाता है। और इगोर कारक्रॉफ ने जो जादू मंत्रालय की हेल्प करी थी, इसी वजह से उस पर लगाए गए इल्जामात भी हट जाते हैं और फ्यूचर में जाकर वो एक पूरी की पूरी स्कूल का हेडमास्टर ही बन चुका था। खैर इस वक्त यहाँ पर डम्बलडोर भी पहुंच चुके थे और harry से कहते हैं कि harry यह है स्मृति पात्र, मैं इनमें उन यादों को रखता हूँ जो कि मैं दिमाग से निकाल देना चाहता हूँ। इसमें वोल्डेमॉर्ट से भी जुड़ी एक याद है, मगर मैं काफी ढूंढ चुका हूँ मगर अभी तक वो मुझे मिली नहीं है। मुझे लग रहा है कि इस ट्राइविजर्ड टूर्नामेंट से उसका कोई ना कोई रिलेशन तो जरूर है, मगर वो क्या है इसका मुझे पता नहीं। जब harry अपने गरुड़ द्वार हॉल में जाने लगता है तो बीच में स्नेप उसे रोक लेता है और कहता है कि तुम ही वो बच्चे हो जो कि मेरे ऑफिस से रूपांतरण रस बनाने के सारे सामान चुरा रहे हो। लेकिन harry का कहना था कि उसने ऐसा नहीं किया, जिस पर स्नेप कहता है कि वो तो मैं पता लगा ही लूंगा कि आखिर मेरे ऑफिस में से ये चीजें कौन चुरा रहा है। नेक्स्ट डे था इस त्रिकोणीय परीक्षा का आखिरी टास्क, जहां पर एक बड़ी सी भूल भुलैया थी और इन्हें पहुंचना था सबसे पहले अनंत कीर्ति तक, जो कि इवेंचुअली इनका प्राइज भी था। डम्बलडोर इन्हें पास बुलाकर कहते हैं कि यहाँ कुछ अनहोनी घटनाएं भी घट सकती है, जैसे कि ये झाड़ियां तुम्हारी जान लेने की कोशिश करे या फिर पेड़ों की जड़ें तुम्हें जकड़ ले। अगर तुम्हें किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी हो या फिर तुम रास्ता भूल जाओ तो अपनी छड़ी से रोशनी कर देना, यानी कि बीजीएमआई वाले फ्लैश गन की तरह मान सकते हो इसे। जिसके बाद ये टूर्नामेंट स्टार्ट होता है और एलेस्टर मोडी harry को राइट में जाने का बोलता है, मतलब वहां से आगे जाकर वो जल्दी पहुंच सकता है। अब यहाँ से होती है सारी गड़बड़ें स्टार्ट होना शुरू। सबसे पहले तो तेज हवाएं चलने लगती है, ये झाड़ियां अपना रास्ता बदलने लगती है और विक्टर क्रम आकर डेलाकोर को मूर्छित कर देता है और फिर आगे बढ़ता है harry तक, मगर उसे कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचाता। इसी बीच harry की मुलाकात सेड्रिक से भी होती है और इन दोनों के सामने फाइनली होता है अनंत कीर्ति। लेकिन तभी विक्टर क्रम आकर इनका रास्ता रोकता है, जिस पर harry सेड्रिक को कहता है कि विक्टर पर जादू किया है, इसे जान से मत मारो, अभी हमारा मेन मोटिव है अनंत कीर्ति। अब क्योंकि विक्टर क्रम ने सेड्रिक को जान से मारने की कोशिश करी थी तो सेड्रिक कहता है कि harry उस कप को तुम पालो, तुमने मेरी मदद करी थी। लेकिन harry का कहना था कि हम दोनों यहाँ तक पहुंचे हैं तो हम दोनों ही एक साथ उसे छुएंगे। और जैसे ये दोनों भागते भागते उस अनंत कीर्ति को छूते हैं तो इवेंचुअली वो भी होता है एक पोर्ट की, यानी कि गुप्त मार्ग, और ये दोनों पहुंच जाते हैं उसी कब्रिस्तान में जिसके सपने harry को पिछले कई महीनों से आ रहे थे। बेसिकली ये होता है मास्टर प्लान ऑफ वोल्डेमॉर्ट। यहाँ पर पीटर पैटिग्रू भी होता है जो कि वोल्डेमॉर्ट की एकदम कुबड़ी हालत को एक बड़े से डेग में डाल देता है। वोल्डेमॉर्ट को वापस लाने के लिए कुछ जरूरी चीजों की जरूरत थी, जैसे कि पिता के कब्र से हड्डी, अपने दुश्मन का जबरन एक कतरा खून और वफादार की तरफ से दिया गया एक हाथ। इन सभी के मिश्रण से वोल्डेमॉर्ट वापस लौट आता है। इसका एनिमेशन लिटरली टॉप नॉच था। मार्वल और ट्रांसफॉर्मर्स की मूवीज में हमने कई सारे अलग अलग ट्रांसफॉर्मेशन देखे हैं, लेकिन वोल्डेमॉर्ट का एक कुबड़े से एक शरीर में आ जाना, it was really an epic transformation. जहां पर आने के बाद में सबसे पहले वो पीटर पेटिग्रू के मौत वाले निशान से सभी डेथ ईटर्स को बुलाता है, जिसमें सात आते हैं। इन सातों में one of the death eater Lucius Malfoy होता है। वोल्डेमॉर्ट का उनसे कहना था कि तुमने कभी भी मुझे ढूंढने की कोशिश नहीं करी, जहां पर लूसियस का कहना था कि कोशिश करी थी मगर कामयाब नहीं हुई। पीटर पेटिग्रू कहता है कि लेकिन मैं लौट आया मालिक, जिस पर खुश होकर वोल्डेमॉर्ट उसे एक सिल्वर हैंड दे देता है। और अब बारी आती है अपने दुश्मन यानी कि Harry Potter से बदला लेने की, जहां पर सबसे पहले वोल्डेमॉर्ट एक पास्ट ब्रीफ बताता है कि आज से तेरह साल पहले जब तुम्हारे माता पिता मेरे खिलाफ हुए थे, मैंने उन्हें जान से मारने की कोशिश करी थी, तो मैं एक पुराने जादू का होना भूल गया था, जो कि था प्रेम का जादू। तुम्हारी माँ ने तुम्हारे ऊपर प्यार का जादू कर दिया था और जब मैंने तुम्हें मारने की कोशिश करी तो उस जादू का उलटवार हो गया और मेरा खुद का ही विनाश हो गया। लेकिन आज मेरे अंदर तुम्हारा ही खून है, तो मैं तुम्हें छू सकता हूँ, तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता हूँ। जिसके बाद वो harry को काफी पीड़ा देता है। मगर इस खेल को और भी ज्यादा एंटरटेनिंग बनाने के लिए वो यहाँ पर harry को अपने सामने छड़ी का जादू दिखाने के लिए कहता है और बोलता है कि हेडमास्टर डम्बलडोर निराश हो जाएंगे अगर तुमने मेरा सामना नहीं किया तो। दोनों झुककर पहले एक दूसरे को सलाम करते हैं, फिर दस दस कदम की दूरी पर जाते हैं, जिसके बाद वोल्डेमॉर्ट मंत्र पढ़ता है तक्षण मरनासम, जबकि harry पढ़ता है निरस्त्र भवा। दोनों के बीच में एपिक बैटल चल रहा होता है। इस ब्रूटल फाइट में ये दोनों ही एक दूसरे को मारने की कोशिश कर रहे थे, मगर तभी वोल्डेमॉर्ट की छड़ी से वो सारी की सारी आत्माएं निकलने लगती है जो कि वोल्डेमॉर्ट ने पुराने टाइम में मारी थी, जैसे कि सेड्रिक डिग्री, वो पुराना बूढ़ा आदमी, harry के मॉम एंड डैड, ये सभी आकर harry से एक एक बात कहने लगते हैं। सेड्रिक बताता है कि इस मुकाबले को जीतने में हम तुम्हारी मदद करेंगे, बस मेरी बॉडी को मेरे फादर तक ले जाना। इनफैक्ट लिली और जेम्स पॉटर का harry से कहना था कि वोल्डेमॉर्ट को हम देख लेंगे, बस जितना जल्दी हो सके गुप्त मार्ग पर पहुंचकर अपनी स्कूल में वापस चले जाओ। और जैसे ही harry उस पर से ध्यान हटाता है, सारी आत्माएं आकर वोल्डेमॉर्ट के ऊपर चढ़ जाती हैं, उसे विचलित यानी कि डिस्ट्रैक्ट कर देती हैं और तभी मौका पाते ही harry गुप्त मार्ग तक पहुंचकर सेड्रिक डिग्री के साथ में पहुंच जाता है उसी गार्डन में जहां से टास्क शुरू हुआ था। सभी को तो ये लग रहा था कि इस बार विनर एक नहीं बल्कि दो हैं, लेकिन जब harry रो रहा था और चिल्ला चिल्ला कर बता रहा था कि वो वापस आ गया, तब ये मालूम चलता है कि वोल्डेमॉर्ट ने गड़बड़ कर दी है। इनफैक्ट सेड्रिक की जान भी ले ली है। एमोस अपने बेटे को मरा देखकर बहुत ज्यादा रोने लगते हैं। सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी थी। तभी वहां पर मोडी पहुंच जाता है और harry को अपने साथ ले जाता है और पूछता है कि तुमने वहां पर क्या देखा, उस कब्रिस्तान में और कौन कौन था। जहां पर harry कहता है कि कब्रिस्तान का तो मैंने कोई जिक्र नहीं किया। इन सभी बातों के होते वक्त एलिस्टर मोडी की बॉडी बहुत ज्यादा चेंज हो रही थी और तब हमें पता चलता है कि वो होता है जूनियर बार्टी क्राउच, जो कि स्नेप के ऑफिस में से रूपांतरण रस के सारे इंग्रेडिएंट्स भी चुरा रहा था। इस वक्त यहाँ पर स्नेप भी पहुंच चुका होता है, डम्बलडोर भी आ चुके होते हैं। उसके मुंह में सत्य प्रकाशित रस डाला जाता है जिसकी वजह से वो सच बोलने लगे और तब इन्हें पता चलता है कि ये सारा वोल्डेमॉर्ट का प्लान था और असली एलिस्टर मूडी तो पास वाले बॉक्स में है, जिसके बाद उसे तम पिशाचों के थ्रू अज़्काबान भेज दिया जाता है और next day the great hall में सभी की मीटिंग होती है। वैसे तो हेडमास्टर डम्बलडोर सभी बच्चों को ये नहीं बताना चाहते थे, लेकिन बताना जरूरी था कि वोल्डेमॉर्ट वापस आ चुका है और उसी ने इस स्कूल के one of the great boy Cedric Diggory की जान ली है। मगर हम सभी टीचर्स मिलकर इसका सोल्यूशन निकालेंगे और वोल्डेमॉर्ट को जितना जल्दी हो सके दूर भगा देंगे। और इसी के साथ विदाउट एग्जाम्स ये साल भी खत्म होता है, जिसके बाद बॉबेटन सिटी वाली गर्ल्स मैगजीन के साथ जाने लगती है, वहीं इगोर कारक्रॉफ के साथ में डम्सटैंग के स्टूडेंट्स भी जाने लगते हैं। ये मोमेंट काफी टची मोमेंट था और जाते वक्त ये तीनों ही उन्हें दूर से देख रहे थे और कहते हैं कि क्या hogwarts में कोई एक साल तो आराम से निकलेगा या नहीं। और इसी के साथ ये शानदार मूवी और ये डीप एक्सप्लेनेशन यहीं पर खत्म होती है। आई होप गाइस कि वीडियो आपको पसंद आया हो और अगर पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक comment शेयर जरूर कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसके बाद में मैं इसका फिफ्थ पार्ट जल्द ही लाने वाला हूं। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।